हलो एंड वलकम बाक माई डियर फ्रेंड्स एंड आम कुमार शुप्रवीन वर्मली वलकम तो अलोफ यू तो इसकेस एडूकेशनल हब आज हम सब टॉप्मस फॉर्टी इंपॉर्टेंट जेनल विलन्स के कोशन पे हैं पार्ट फाइप पे आज बात करने वाले पार्ट फॉ फोर हो चुका है आप बिलकुल उसको पहले देख सकते हैं और माई डियर फ्रेंड्स मैं उमीद करता हूँ कि त्री टू फोर मंस का अगर आप जीए कर लेते हैं तो बहुत इनफ होगा देखिए अभी आपका बाब या फिर SBA में आपके लिए बहुत जादा इनफ होता है और पार्ट जैसे ही हम लोगों का जेनरल लिएंस खतम होगा हम लोग पूरे इंटार बैंकिन सेक्शन के MCQ को देखेंगे राइट कहीं न कहीं इस तरीके से आपका रिविजन होता हुआ रहेगा और मैं तो बिलकुल आप सब से उमीद करता हूँ कि आप सब बहुत महनत कर करूंगा और सारे important questions को रट जाएए बिलकुल आप सब के लिए अच्छा score हो सकता है आपके exam में देखें चलिए MOOC करते हैं मैं आपको अभी तक part 4 का मैं आज pdf upload कर दूँगा facebook page से इससे पहले के सभी pdf को मैंने available कर दिया है facebook पे आप बिलकुल जाएए इस link पर या फिर मै description में भी इसके link को दे दूँगा आप जा करके facebook से pdf download कर सकते हैं और बहुत easy हो जाता है pdf के through आप लोगों को general awareness पढ़ना first question जो मैंने लिया है निमदी परदेश state government launched an outstanding power bill waybier scheme and subsidized power scheme called और ये आपका क्या है symbol राइट और देखे इसमें आपको क्या बोला गया है कि जो below poverty line के families मतलब below poverty line वाले family होंगे उन लोगों को जो electricity provide किया जाएगा 200 rupees पर मन्त पर provide किया जाएगा और ये target है मतलब देखा गया है कि अब लगबग 8.8 million families को इसका फाइदा मिलने वाला है तो symbol scheme जो आपका है मदेपरदेश इसमें देखे question आपका कैसे arise होता है कि पहला आपको पोल सकता है कि symbol scheme किस state त्वारा लाए गया है दूसरा state का नाम दे दिया जाएगा और आपको पूछा जाएगा scheme कौन सा है तो दो question यहां से arise हो जाता है देखे दूसरा आपके लिए बोला गया है प्रसिडेंट रामनाथ कोविंद लॉंस्ट इस सोलर चक्रा मीशन राइट सोलर चक्रा मीशन अंडर विच गवर्मेंट अंडर विच गवर्मेंट विल डिस्पर्जे सबसीटी और रुपीज कितना कौन सा गवर्मेंट के द्वार और कितना कडोर रुपया है तो आपने क्या देखा कि टोटल 550 कडोर रुपेज की बात की गई है और देखे आपको कुछ इंपॉर्टेंट अगर देखा जैकि संपर्क आपका पॉर्टल है इसमें प्रसिडेंट रामनाथ कोविंद जो लॉ और चक्रमिशन और डिजिटल पॉर्टल अगर इसके बारे में आप सो पूछा जाएगा तो आप बोलेंगे क्या संपर्क पॉर्टल है कितना अमाउंट है तो 550 करोर है ठीक है तो यह कुछ आपका बात होता है यहां से अब देखे इसके बारे में मैंने कुछ important points आप लोगों को यहां दे रखा है बिल्कुल आप points के दूरू जाएए तो टोटल और रही का target इसमें है कि लगबग पहले दो साल में 50 clusters आपके हो सकते हैं और every clusters में लगबग 400 to 2000 artisians को employment मिल सकता है तो बहुत ही अच्छा step है यह और देके platform के बारे में जो मैंने बताया आपको digital platform यह संपर्क portal है तो आपका question क्या arise होगा amount पूछा जा सकता है mission आपको पूछा जा सकता है digital portal पूछा जा सकता है कौन inaugurate किसके दौरा inauguration किया गया यह पूछा जा सकता है तो कुछ questions थे important देखिए next आपको बोला गया that government launched a solar power scheme for the farmers सुरिशक्ति किशान योजना सुरिशक्ति किशान योजना इसका देखिए SKY पूछा जाएगा government मतलब state आपको provide कर दिया जाएगा और उसमें इसका abbreviation भी पूछा जा सकता है तो प्रिपेर रही है सुरिशक्ति किशान योजना enabling them to generate electricity for their captive consumptions as well as sell the surplus power to the great and earn an extra trouble तो गुजराद government के द्वारा लाए गया है ये ठीक है तो इसमें कैसे question और किस सरीके का question arise होगा समझ गये बिलकुल राइट चलिया next सेवा भूज योजना union ministry of the DAS launched a new scheme to provide financial assistance on the purchase of the specific food item by the charitable religious institutions CRI for the free distribution among the people तो ये ministry of culture के द्वारा लाए गया है ministry of culture के द्वारा क्या आपका सही answer होना चाहिए ministry of culture और बिलकुल आप information के through बिलकुल जाहिएगा swajal scheme launched in DAS aspirational districts of the India to provide the clean drinking water ये आपका total 115 aspirational districts है आपका total ऐसा ठीक है और देखिए इसके अंदर आपका total आउटले रखा गया है 700 करोर रुपीज त्रोधी flexi fund flexi fund का idea आप लोगों को होना चाहिए क्योंकि आप एक banking aspirant है अगर नहीं तो मुझे comment में बदाएगा मैं आपको बिलकुल इस पे भी एक clear कर दूँगा वीडियो बना कर गया होता है आपका flexi fund national under the existing national ruler drinking water program NRDWP ठीक है तो total आउटले आपको यहां से पूछा जा सकता है 700 करोर का कितने ऐसे डिस्ट्रिक्स aspirational 115 कौन सा स्कीम है स्वजल स्कीम ठीक है तो आपको यहां से total three questions हो सकता है तो आपको ऐसा ही सोचना है कि एक GK के questions से कितने questions बन सकते हैं तो आप ऐसे बना करके चलेंगे तो आपका बिलकुल अच्छा स्कोर होगा Union Ministry of the Power launched DAS app to bring transparency in the electric payment to the generators यह आपका क्या है प्राप्ती अब प्राप्ती का abbreviation आपको पूछा जा सकता है तो प्राप्ती का abbreviation क्या होता है आपका payment ratification and analysis in the power procurement for bringing transparency in the involving of generators क्या आपका हो गया abbreviation पूछा जा सकता है scheme पूछा जा सकता है कौन से ministry के द्वारा launch किया गया यह पूछा जा सकता है वो ministry कौन है भी यह पूछा जा सकता है तो कितने questions यहां से लगब 3 to 4 questions आपका arise हो रहा है अब बिलकुल information के थ्रू जाईएगा प्राप्ती का जो आपका abbreviation है बहुत important है आपको ऐसा भी पूछा जाएगा पूरा का पूरा abbreviation दिया जाएगा आपको कोई एक term आपका guy up कर दिया जाएगा यह फिर बोला जाएगा कि प्राप्ती में जो टी का term है वो क्या है क्या चीज़ पर stand करता है तो ऐसे आपको question बनता है अपका यह कहां हुआ था न्यू देहली में राइट टीक है तो यह देखे आपका पूछा जाएगा कि कौन सा मैस्कोट है उसका नाम क्या है दूसरा कहां पर launch किया गया यह पूछा जाएगा और आपका क्या हो चकता है पूछा जाएगा कौन से ministry के द्वारा किया गया है अचीज के ministry है यह भी question से rise हो सकता है तो देखे कौन सा आपका question मनेगा यह आपको सोचना है और आप अगर depth में जाकर सोचते हैं तो बिलकुल आप हरे question का वहाँ पर answer करेंगे next आपका बोला जा रहा है May 2018 the union ministry Ravi Sangar Prashad launched the website of the digital India internship scheme in the New Delhi key point आपका बोला गया है under this scheme DAS interns will be inducted for a period of 3 months paid a stipend of rupees 10,000 per month तो आपके ऐसे total कितने है total आपको क्या बोला गया 25 ऐसे होने वाले interns right तो correct answer आपका क्या 25 है human resource development ministry has launched an initiative DAS to train the teacher using the digital platform और यह आपका क्या है स्वयम ठीक है स्वयम अब यहां पर आपका question arise हो सकता है कि स्वयम का आपका abbreviation या full form क्या है तो स्वयम होता है study webs of active learning for young aspiring aspiring minds right तो यह आपका question था आप देखे पूछा जाएगा कि स्वयम किस ministry के द्वारा लाए गया है तो HRT के द्वारा ठीक है फिर आपका कौन सा मतलब जो initiative उसका नाम क्या है उसका abbreviation क्या है तो यहां से total ऐसा three questions arise हो सकता है ठीक है in order to address rising incidence of DAS deficiencies particularly amongst the young Indian the food safety and the standards authority of India has launched an unique initiative project धूब right बहुत important है यह project धूब in association with the NCERT NDMC and the North MCD school यह vitamin D है अब यहां से आपको क्या vitamin D दे दिया जाएगा कौन सा project है यह पूछा जा सकता है यह फिर project आपको दे दिया गया और vitamin पूछा गया ठीक है तो दो question बहुत अच्छा से यहां से बन सकता है यूनियन मिनिश्टी फोर रेलवे इंदे कोल स्रीप्रियू स्कोल लांच दे उत्तम एप फोर दी कोल क्वालिटी मॉनिटरिंग उत्तम यहां पर आपको डिरेक्ली बोला गया कि उत्तम क्या चीज़ पर इस्टेंड कर रहा है तो उत्तम आपका क्या चीज़ पर इस्टेंड करता है अनलॉकिंग ट्रांसपरेंशी बाइदी थर्ड पार्टी असस्टेंट आप दी माइंड कोल राइट अनलॉकिंग ट्रांसपरेंशी बाइदी थर्ड पार्टी असस्टेंट आप दी माइंड कोल यहां पर आपको क्या पूछा जा सकता है उत्तम में ऐस तो यह आपका मंदला डिस्टिक है ठीक है यह आपका कौन लाया था नितिया योग देखे बहुत बड़ा इनिशेटिव है हम लोगों के कंट्री के लिए साय जपान और चाइन बहुत आगे इन सभी चीज़ों में निकल गया बहुत पहले से ऐसा इनिशेटिव लिया हुआ है बहुत अच्छा यह कोशन बनता है और थोड़ा अगर इसके डिफ्ट में जाईएगा तो अटल निउ इंडिया चैलेंज नितिया योग के दोरा लाई गया इसमें क्या है कि जो आपको बहुत अच्छा स्टुडेंट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है या फिर कुछ अच्छा मतलब आप प्रोजेक्ट वो बनाता है तो डिफिनेटली उसको क्या होगा कि एवार्ड किया जाएगा लगबग एक कडोर रुपय तक का और उसको अच्छे कॉलेज अच्छे इंसिट्यूट के प्रोफेशर को प्रोवाइट किया जाएगा और उसमें दोनों को मिला कर कुछ ऐसा आपका प्रोड़क्ट मतलब आप बोल सकते हो कि प्रोड़क्ट बनाया जाएगा और उसको इस तरीके से आप देख सकते हो कि जो हमारा तो जो कि Japan बहुत पहले चाइना बहुत जादा इन सभी चीज़ों में आगे बढ़ा हुआ है बट हम लोगों ने अब इससे स्टार्ट किया बर फिर भी देर नहीं है और होगा अच्छा नेक्स्ट दि मिनिस्ट्यों की हुमन रिसोर्स डेवलप्पेंट एचार्ड लॉंच दि सेकेंड इंडिशन अब दि उन्नत भारत अवियान इन आपका ये कहां हुआ है नियू देली में हुआ है ठीक है तो भारत अवियान से रिलेटेड आपको पूछा जा सकता है कि उन्नत भारत अवियान कहां हुआ नियू देली में या फिर आपको पूछा जागा नियू देली में HRD अभी जो लॉंच कियें सेकेंड इंडिशन वो क्या था तो बहुत सारे ऐसे कोशन्स बन सकते हैं लेकिन बहुत नहीं इंपॉर्टेंट जादा डास इंट्रडूस दी रूप स्री योजना फॉर दी मैरेज अव दी पूछ गर्ल्स अब इस्टेंट इस स्कीम देर इस प्रपोजल टो एक्स्टेंट दी फाइनिशल असिस्टेंट और रूपीज 25 थाउजन तो दी गर्ल्स फैमिली हूस एन्वल इंकम इस रूपीज 1.5 कि लिए मनदर 1.5 लागत तक का एन्वल इंगम रहेगा तो उसको क्या है कौन सा ये गर्मेंट लाए देगा है या किस गवर्मेंट के दौरा लाए गिया है तो राइक ये वेश बंगल के गर्मेंट है और एक और आपका क्या बन सकता है कि डिरेक्ली बोला जाएगा कि वे आपको पूछा जाएगा कि कौन सा हुआ इसकीम है तो इसकेस में आपको अटल अमरीत अभियान याद रखना है किस स्टेट में आपको लाए गया वो भी आपको याद रखना होगा ठीक है और देखिए दो चीज आपको इसमें है दो चीज नहीं मतलब पहला अगर देख सकते हैं कि कितना लाख या कितना तक का आपको इसमें बेनिफिट मिल सकता है या कभर करेगी है तो टू लाख रूपीज का आपको इसमें मिलेगा कोई भी इंडिविज्वल को गंगा हरितमाला इसमें गंगा हरियाली योजना इस्टाटेट अपका उडिशा के द्वारा लाए गिया था ठीक है यह आपका उडिशा के द्वारा ही लाए गिया है और इसमें कुछ ऐसा है कि लगभग जो फ्री सेनेटरी नपकीन है वो 17 लाग गिल्स जो कि क्लास 6 ते 12 के बीच में होंगी उन लोगों को प्रोवाइट किया जाएगा तो बहुत अच्छा इस्टेप से एक इनिशेटीव बहुत अच्छा आपका उडिशा गवर्मेंट के द्वारा लिया गया है साथ इप्रोजेक्ट बहुत अच्छा कोशन साथ इप्रोजेक्ट तो इंटर्यूस सिस्टम वाइड गवर्नेंस ट्रांस्फोर्मेशन इन इस स्कूल एजुकेशन अब यहाँ पर देखिए पूछ इप्रोजेक्ट बहुत अच्छा कोशन है अब देखिए यहां से आपको पूछा जा सकता है कि CEO नितियायो का कौन है साथ ही क्या चीज़ पर इस्टेंड कर रहा है कौन इसको लाया है ठीक है क्या चीज़ के लिए है मैंने अब्जक्टिव क्या है कि ट्रांस्फोर्मेशन of the school मतलब education purpose के लिए ठीक है तो यह question यहां से बन सकता है next the ministry of the skill development and the entrepreneurship union ministry partnered with the ministry of the power to support household electrification scheme यह आपका बोला गया है इसमें सौभाग यह इसकी अब देखिए सौभागी का abbreviation आपको पूछा जा सकता है क्या है सहज बिजली हर घर योजना ठीक है तो यह दो question यहां से बिलकुल आपके लिए rise हो सकता है to ensure the electrification for all the willing household in the country in the ruler as well as the urban areas. India hosted 15th Asia media summit in 2018 in New Delhi and the theme of the summit. question क्या बनेगा आपका कि कहां पर हुआ यह submit कहां place किया है तो आपको new daily उस case में रखना होगा अगर theme आपसे पूछा तो आपको बोलना होगा कि telling our stories Asia and more यह आपका theme था right telling our stories Asia and the more ठीक है और यह question बहुत depth में अगर जाएगा तो आपसे पूछा जा सकता है कितनवा Asia submit था media का तो आपको उस case में बताना होगा 15th right तो question को आप जब पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल थोड़ा सा गौर से देखिए depth में जाकर सोचिए बिल्कुल question का answer आप सब दे सकेंगे Dash will host the 2018 World Robot Conference WRC in the August 2018 बहुत ही famous सा question है यह चाइना है ठीक है First meeting of the BIMSTEC working group on the custom corporation BIMSTEC देखे सबसे पहले आपको पूछा जाएगा कि BIMSTEC का full form क्या है तो आप उस case में बोलेंगे Bayo Bengali initiative for the multi-sectoral technical and the economic corporation फिर बोला जाएगा कि Bayo BIMSTEC में आपके total ऐसे कितने countries है तो देखे B से आपका Bangladesh, I for India, M for Myanmar, S for आपका Sri Lanka और T for Thailand दो और countries टोटल यहां से कितने हो गए 1, 2, 3, 4, 5, total इसमें 7 countries है यह 5 यहां से हो जाते हों बाद में आपका Nepal और Bhutan आपका add किया गया है तो इस तरीके से total 7 हो जाएगा और जब आपसे इस related question को पूछा जाएगा तो आपको anyhow यह दो question याद रखना है कि BIMSTEC का full form क्या है total कौन से countries हैं मुझे याद है कि 2015 में जब banking का exam मैं दे रहा था तो question एक ऐसा आया था कि BIMSTEC में ऐसे कौन से countries हैं नहीं है तो सारे options उसमें मिल रहे थे पाकिस्तान आपका option था तो वह बिल्कुल नहीं है इस country में ठीक है तो hope so आने वाले समय में आप सब prepare रहेंगे तो इसका answer क्या आपका होना चाहिए कि first meeting of the BIMSTEC working group on the custom corporation यह आपका कहा हो रहा है यह आपका take place करेगा इंडिया में ठीक है तो इंडिया इसका सही answer आपका होगा next 2018 बेव बंगाल initiative for the multi sector technical and economic corporation BIMSTEC submit तो यह आपका क्या answer है इसका नेपाल BIMSTEC के बारे में आपको information पूरा पता चल गया है next आपका बोला गया है कि इंडिया South Africa business summit 2018 was held in यह आपका कहा है ठीक है जो हैंसबर्ग आप जो हैंसबर्ग से related जो भी आप information collect कर सकते हैं वो कीजिए कि क्या है कहा है किस आपका किस place पर आता है इसके अगल बगल का neighboring countries कौन सा है थोड़ा सा आप depth में जाकर बिलकुल देखना है थोड़ा map का knowledge आपको लेना है यह आपका कहा हुआ है बैंगलूरु में ठीक है next the 12th informant meeting on the Sark Finance Ministry 2018 was held in यह आपका कहा हुआ है तो मनीला में हुआ है ठीक है the next प्रवाशी भारती दीवस will be held on 21st to 23rd January 2019 in the holy city of Varanasi Uttar Pradesh and the theme of the 15th प्रवाशी भारती दीवस is यहाँ आपको बनेगा theme इसका role of India, role of the India, diaspora in the building and new India ठीक है तो यह इसका theme है लेकिन आपको question कहां से बन सकता है कि कहां पर हो रहा है ठीक है तो आपको उस case में वाराणाशी देना होगा कितनावा प्रवाशी भारती दीवस है 15th प्रवाशी भारती दीवस क्या theme है इसका यह आपको पता चल जाएगा तो तीन question यहाँ से बन सकता है role of the India, diaspora in building and new India ठीक है first happy cities submit यह आपका कहां हुआ है अमरावती में 10th edition of the defense expo India 2018 यह आपका कहां हो रहा है तामिल लाडू ठीक है और दीक है तामिल लाडू में यह भी properly आपका 11th of April से 14th of April में हुआ था लेकिन आपको देखें कि defense expo का main objective क्या है या फिर यह किस purpose से लाए गया है तो बहुत अच्छा है लागबग पीछे पिछले एक दसक्त से यह बहुत अच्छा काम कर और इसका condition काफी अच्छा है तीक है दीन पर दीन यह ज्यादा ग्रोथ कर रहा है defense expo is clearing and steering the path of steady growth and has been receiving the overwhelming and unprecedented international response with each edition ठीक है तामिल लाडू इसका सही option था the world expo 2020 यह आपका कहा हुआ है दुबाइ में अगर इसका main objective देखें तो इसका था connecting wind and creating the future sorry connecting minds and creating the future इसका main motto है first international conference on the water environment and the climate change knowledge sharing and the partnership यह आपका कहां नेपाल में हुआ है first meeting of the BRICS finance ministry and the central bank governors Washington DC ठीक है BRICS के बारे में देखिए कि कौन आपका क्या questions यहां से बन सकता है कि BRICS में total कितने countries है कौन-कौन से countries है right तो पहले 2010 से पहले BRICS में BRIC था बस और 2010 के बाद आपका South Africa ad हो गया जिसके कारण S लगा था और BRICS का abbreviation आपका यहां से Bangladesh ठीक है sorry Bangladesh बोल रहा हूँ मैं Brazil, Russia, India and China बाद में आपका South Africa ad हुआ है और देखिए इसके बारे में आपको पूछा जा सकता है कि BRICS कब आया था South Africa ad हुआ था 10th BRICS submit जो अभी South Africa जो host कर रहा है 10th BRICS submit July 2018 में और जिसके लिए अभी कुछ दिन के बाद ही या में भी 2-3 दिन में हमारे Prime Minister जाने वाले हैं BRICS submit के लिए और 5 जो countries का visit है उनका यहां पर सही start होगा तो बहुत अच्छा कोशन यहां से arise हो सकता है आने वाले समय में कि BRICS अभी जो 10th BRICS submit हुआ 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 कहा हुआ राइट और कौन उसको host किया था कौन-कौन से उसमें countries है 2018 Global Malaria Summit यह आपका कहा हुआ तो United Kingdom अब देखे Malaria Summit में पूछा जा सकता है कि इंडिया का जो पूरा का पूरा eradication इंडिया सोचके रखा यह कब तक का है तो 2030 लेकिन नॉर्मली इंडिया सोचा हुआ है 2017 से लिए 2022 के बीच में इसको कहीं न कहीं मुझे कम करना और Eliminate टाइप का कर देना है तो यह टारगेट है 2017 तो 2022 Elimination है और 2030 इसका टोटल इराइडिकेशन है इंडिया का टारगेट ठीक है United Kingdom लंदन में Malaria Summit 2018 का हुआ था 25th Commonwealth Head of the Government Meeting Chogom 2018 is being hosted by the United Kingdom अच्छा अब देखे पहला question क्या चोगों कहा हुआ था तो United Kingdom में चोगों का theme क्या था ठीक है तो towards a common future यह आपका इसका theme था towards a common future ठीक है Next the first G20 meeting of the Finance Ministry and the Central Bank Governor was held in आपका यह कहां हुआ था Argentina ठीक है ना Argentina देखे यह blue वाला जो मैं मैंने बैप पर दिखाया हुआ है यह South America में आपका है और अरजेंटीना यह blue portion आपने देख जो रखा है अरजेंटीना यह है तो कहां हुआ G20 first G20 meeting of the Finance Ministry and Central Bank Governor held in अरजेंटीना एंटीना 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 आपका रखा गया है यह आपका रखा गया है new digital horizon connect create innovate ठीक है इसमें आपका पूछा जा सकता है कि कहां पर होगा तो न्यू देली में होगा ठीक है नू देली में और इसका तीम अगर आपसे पूछा जागा तो वो आप यह बता सकते हैं new digital horizon connect create innovate 18th non-aligned movement नाम mid term ministerial conference यह आपका कहां हो रहा है तो बाकु में बाकु कहां का capital है अजर्बिजान का और देखे मैप में इसको clearly मैंने दिखाया है कि यह portion आपका है और देखे बगल में आपका दोशी यह capsicum sea है और इस side में अगर आप देखे तो black sea है टर्की के टर्की का neighbor है तुर्के म रिलेट करके देखेंगे तो चीजें बहुत जल्दी याद रहती है 18 आपका नाम कहां पर हो रहा है तो यह बाकु में हुआ ठीके और इस तरीके से आज का जो top 40 most questions था वो मैंने आप सब को बताया अगर आप लोगों को यहां से benefit मिल रहा है then do like my dear friends और देखे कहीं न कहीं यह फ्यूल का काम करता है और मुझे एक consolation price type का मिलता है ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छे questions collect करके लाप पाऊं और definitely यह बहुत important होता है किसी भी educator के लिए and really if you feel that if you are getting benefit from this platform then do subscribe and you know if you would like I would like to say you that please share this video you know आप अपने friends के साथ even Facebook आप इसके PDF को share कीजिए जितना अब share कीजिएगा आपके लिए वो अच्छा है हमारे लिए अच्छा है सभी के लिए अच्छा है क्यों ना share करें sharing is scaring my difference और अगर आप new इस चैनल पे तो बिलकुत subscribe कर लीजिएगा और notification bell जरूद आप लीजिएगा अब आप बोलिए कि आप लोगों को इसको मैंने part 4 का PDF म आप वहां से डाउनलूग कर सकते हैं और मैं part 5 का भी PDF आप लोगों के लिए बहुत ही जल्दी Facebook पर दे दूँगा Facebook के पेज का मैं आपको address description में भी दे दिया है वहां से आप जा सकते हैं और next मैंने second slide में भी दिखा दिया कि क्या address है right yes educational हब क्या Facebook पेज से जाईए और पिस and keep on practicing